Hello everyone, management Mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे brand architecture. तो नेक्स्ट आप देखते हैं कि इससे रिलेटेड कौन कौन से टॉपिक आप इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो फर्स्ट आता है what is brand architecture, second आता है इसकी क्या नीड होती है, इसके इंपॉर्टेंस, इसके बेनिफिट, कैसे हम ऑप्टिमाइज कर सकते हैं ब्रांड स्ट्रक्चर को और इसके types, और लास्ट आता है क्या डिफरेंट types के ब्रांड स्ट्रक्चर होते हैं। इन सभी को डिटेल में देखने से पहले कॉर्नर आई बटन पे क्लिक करके आप brand management की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसके अंदर आप brand management से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देखेंगे और डिस्क्रिप्शन में मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट के वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक अवेलेबल है, आप वहाँ से देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो पहले हम देखते हैं कि brand architecture क्या होता है। तो brand architecture एक लॉजिकल, स्ट्रेटेजिक और रिलेशनशिप स्ट्रक्चर को बताता है किसी भी ब्रांड के। मतलब आपकी ब्रांड में कितने पार्टीशन है, मतलब आपने जब एक ब्रांड लॉन्च किया तो आप उसी से रिलेटेड डिफरेंट प्रोडक्ट्स निकालते हैं या फिर सभी डिफरेंट प्रोडक्ट के लिए डिफरेंट ब्रांड नेम रखते हैं, तो वो आपके ब्रांड के architecture को, मतलब कि ब्रांड के स्ट्रक्चर को बताता है। मतलब कि फॉर एग्जांपल एप्पल, तो एप्पल ने अपने सारे ही प्रोडक्ट्स, सारे ही ब्रांड में एप्पल का नाम रखा है। वैसे ही अगर हम पीएनजी या एचयूएल की बात करें तो उन्होंने क्या किया है कि हर प्रोडक्ट को अलग ब्रांड नेम दिया है और अलग ब्रांड नेम से बताए हैं। जैसे कि एचयूएल में आता है उसका क्लोजअप, कोलगेट शैम्पूज की बात करें तो उसमें आता है डव। तो जैसे एचयूएल ने अपने डिफरेंट प्रोडक्ट्स को डिफरेंट ब्रांड नेम दिए हैं like Pears, Lux, Dove, Colgate, Closeup, तो उन्होंने हर पर्टिकुलर प्रोडक्ट या कैटेगरीज के अकॉर्डिंग उन्होंने डिफरेंट ब्रांड का नेम दिया और एप्पल ने सेम ब्रांड नेम दिया। तो ये क्या हुआ, ब्रांड का architecture. तो इसमें इन्वॉल्व होता है कि कैसे हम ब्रांड को बनाते हैं, ब्रांड का क्या फ्रेमवर्क है, कितने डिफरेंट टाइप के आप प्रोडक्ट और सर्विसेज ऑफर कर रहे हैं लोगों को, और ये पूरे आपके ब्रांड के एक्सटेंशन को बताता है। तो नेक्स्ट आप देखते हैं ये brand architecture का डायग्राम, जिसमें आप देखते हैं मास्टर ब्रांड जो कि ऊपर है, फिर उसमें से सब ब्रांड्स बनते हैं, फिर सब ब्रांड्स में से भी प्रोडक्ट ब्रांड और कुछ ब्रांड जो कि स्टैंड अलोन ब्रांड्स होते हैं, मतलब मास्टर ब्रांड के नेम से ही। तो इस तरीके से ब्रांड का स्ट्रक्चर होता है। यही स्ट्रक्चर किसी में लोग अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसको फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है कि क्या नीड होती है ब्रांड स्ट्रक्चर की। तो इसमें मल्टीपल जो ब्रांड है उसमें हम मर्जर या एक्विजिशन को देखते हैं कि क्या डिफरेंट ब्रांड एक्सटेंशन हो सकता है, कैसे हम कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर को इंक्रीज कर सकते हैं और जिससे कि कंफ्यूजन ना हो। तो इम्पॉर्टेंट होता है कि आप प्रॉपर तरीके से आपके ब्रांड के स्ट्रक्चर को बनाएं। नेक्स्ट आता है कि क्या इंपॉर्टेंस होते हैं ब्रांड स्ट्रक्चर के। तो ये क्लियर ब्रांड स्ट्रक्चर होता है जो कि हेल्प करता है कि कैसे आप ब्रांड की पोजीशनिंग करेंगे इन फ्यूचर। इसमें आप देखते हैं कि architecture की क्या स्ट्रेटजीज है, कैसे आप सक्सेसफुली किसी भी ब्रांडिंग को कर सकते हैं और उसके लिए आपके पास क्या अपॉर्चुनिटीज़ है। तो क्या क्या इंपॉर्टेंस होते हैं जब भी आप ब्रांड के Architecture को या उसके स्ट्रक्चर को बना रहे हैं। तो फर्स्ट आता है clear and consistent brand positioning. आपकी जो ब्रांड की पोजिशनिंग है वो आपको कैसे करनी है वो क्लियर होगी। सेकंड आता है रिड्यूस marketing एक्सपेंसेस। जो भी आपके बार बार अगर डिफरेंट ब्रांड्स बना रहे हो तो आपको उनको प्रमोट करने के लिए एडवर्टाइजिंग और marketing का जो एक्सपेंसेस लगता है वो कम हो जाएगा। नेक्स्ट आता है platform for growth and expansion. ये आपको प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है कि कैसे आप ग्रोथ कर सकते हैं और उसको एक्सपैंड कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है increase confidence among stakeholders and investors कि ये जो भी हमारे स्टेक होल्डर्स है या इन्वेस्टर्स है उनके कॉन्फिडेंस को इंक्रीज करता है कि वो ओवर मनी या अपना फंड इन्वेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है मोर क्रॉस सेलिंग अपॉर्चुनिटीज, कि आपके पास ज़्यादा आपके प्रोडक्ट को सेल करने की अपॉर्चुनिटीज बढ़ जाती है। नेक्स्ट आता है tell a compelling brand story. आप आपकी ब्रांड के बारे में एक अच्छी स्टोरी लोगों को बता सकते हैं जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके लिए अट्रैक्ट होंगे। नेक्स्ट आता है बिल्ड ब्रांड इक्विटी, कि आप ब्रांड की इक्विटी को बनाते हैं कि आपकी क्या एसेट्स है, क्या लाइबिलिटी है, कि आप ज़्यादा से ज़्यादा एसेट बनाने की कोशिश करते हैं। लास्ट आता है मेंटेन ब्रांड कंसिस्टेंसी, क्या आप ब्रांड की कंसिस्टेंसी को बनाने की कोशिश करते हैं। ये थे कुछ इंपॉर्टेंस। नेक्स्ट है कि क्या बेनिफिट्स होते हैं brand architecture के। तो फर्स्ट है targeting need of specific customer segmentation. जो भी स्पेसिफिक कस्टमर की नीड है या स्पेसिफिक कस्टमर का जो सेगमेंट है हम उसको इजीली टारगेट कर सकते हैं। सेकंड आता है सिग्निफिकेंटली रिड्यूसिंग marketing कॉस्ट। हम इजीली marketing की जो भी कॉस्ट आ रही है हम उसको कम कर सकते हैं। क्लैरिफाई कर सकते हैं कि हमारी ब्रांड की क्या पोजिशनिंग है, उसका क्या नेम है, उसका क्या मैसेज है। ये इंक्रीज करता है फ्लेक्सिबिलिटी को, क्या फ्यूचर प्रोडक्ट होंगे, सर्विसेज होंगे और उसको कैसे एक्सपैंड करना है। ये बूस्ट करता है स्टेक होल्डर के कॉन्फिडेंस को। स्ट्रेटेजी डायरेक्शन प्रोवाइड करती है ब्रांड के लिए, इंश्योर करते हैं कि कैसे क्लियरिटी होगी, सिनर्जी होगा किसी भी कंपनी का, उनमें कैसे डिवीजन हो रहा है, क्या क्या डिफरेंट प्रोडक्ट और सर्विसेज के डिवीजन है। ये इन्हेंस करता है कस्टमर के अवेयरनेस को कि कोई भी कंपनी क्या क्या चीज़ें, क्या क्या प्रोडक्ट्स ऑफर कर रही है या क्या सर्विसेज दे रही है। यह आपको फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है क्रॉस सेलिंग की और आप बिल्ड कर सकते हैं और प्रोटेक्ट कर सकते हैं आपकी ब्रांड इक्विटी को। नेक्स्ट आता है कि ऑप्टिमाइज brand architecture. जब भी आप डिफरेंट सेगमेंट को देखते हैं तो ब्रांड पोर्टफोलियो में आप देखते हैं कि आप उनको कैसे मैप करेंगे, आप किन सेगमेंट को टारगेट कर रहे हैं, तो आप उन सेगमेंट को एक्समाइन करते हैं, कौन सा आपको अच्छा प्रॉफिटेबल लगता है, कौन सा आपको अच्छी ग्रोथ देगा, तो आपकी ब्रांड की क्या लीडरशिप होगी, ब्रांड लिवरेज कैसा होगा। तो आप इन सारी चीज़ों का एनालाइज करते हैं, फ्यूचर में आपकी क्या ग्रोथ हो सकती है, क्या अपॉर्चुनिटीज़ है और आपकी कौन सी ब्रांड को आप लीडर बना सकते हैं जो कि आपको ज़्यादा रिवेन्यू देगी। अगर कोई लॉस में तो आप उसका लॉस भी कवर कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे एक्सप्लोर करते हैं डिफरेंट अपॉर्चुनिटी को कि कैसे हम जो भी अंडर परफॉर्मिंग ब्रांड्स हैं, मतलब जो, जो आपकी ब्रांड्स अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है हम उनको कैसे कम कर सकते हैं और कौन से नए ब्रांड को ले जा सकते हैं, कौन से नए सेगमेंट को कवर कर सकते हैं जिसमें कि हमारी ब्रांड लीडर बन जाए और अच्छे से परफॉर्म कर सकें। नेक्स्ट आता है न्यू ब्रांड, कि आपको कब नए ब्रांड बनाने की जरूरत होती है। फर्स्ट आता है create different set of association, कि आपको कुछ डिफरेंट सेट बनाना है तब आप नए ब्रांड को बनाते हैं। डेवलप करते हैं जब भी आप कुछ नया प्रोडक्ट या नई कैटेगरी, नए सेगमेंट को टारगेट कर रहे हैं तब आप नया ब्रांड बनाते हैं। नेक्स्ट आता है आप कन्फ्लिक्ट को हटाना चाहते हैं, जो भी आपके ब्रांड एसोसिएशन है या उसकी आइडेंटिटी है उनके बीच में आप चैनल के कन्फ्लिक्ट को हटाना चाहते हैं। आप क्रिएट करते हैं प्राइस ड्राइवन लेवल को कॉम्पिटिटिव रीजन से, और आप फुलफिल करते हैं नए ज्योग्राफिकल सेगमेंटेशन की नीड या फिर यूनिक सेगमेंट की नीड को, तब आप नए ब्रांड को क्रिएट करते हैं। मतलब जब आपको लगता है कि आपकी ब्रांड को और आपको एक्सपैंड करना है, नए प्रोडक्ट को लॉन्च करना है, नई कैटेगरी को लॉन्च करना है, तब आप नया ब्रांड बनाते हैं। लास्ट आता है कि क्या types होते हैं ब्रांड स्ट्रक्चर के, तो इसमें फोर types होते हैं। फर्स्ट आता है ब्रांडेड हाउस, सेकंड है हाउस ऑफ ब्रांड्स, थर्ड है एंडोर्स ब्रांड और फोर्थ है हाइब्रिड ब्रांड। इन सभी को हम डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट आता है branded house. Branded house offer करता है बहुत लॉजिकल पाथ को ब्रांड एक्सटेंशन की कि कैसे नए ब्रांड को आ रहे हैं। तो इसके अंदर एक मास्टर ब्रांड होती है जो कि हमेशा लिंक होती है लिवरेज ब्रांड के साथ या फिर ब्रांड एक्सटेंशन के साथ। मतलब आपने एक ब्रांड का नेम ले लिया, वो आपको सभी जो भी आप नए प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं या फिर नया ब्रांड लॉन्च कर रहे हैं उसमें आपको वो नेम मिलता है। फॉर एग्जाम्पल फेडेक्स, तो फेडेक्स किंग को जो कि डिफरेंट है इनकी सर्विसेज से, तो ये मास्टर ब्रांड है फेडेक्स जो कि अपने आप को लिंक करके रखता है सारी ही ब्रांड से जो कि सेम ब्रांड आइडेंटिटी या सेम ब्रांड के लोगों को यूज़ करके। तो ये सक्सेसफुल brand architecture है कि कस्टमर का क्या ओपिनियन है, क्या प्रेफरेंस है, और वो पूरी ब्रांड की फैमिली को इजीली जान सकते हैं, उनको समझ सकते हैं कि ये इंडिविजुअल ब्रांड फैमिली है। जैसे कि आप देख सकते हैं फेडेक्स, तो FedEx Express, FedEx supply chain service, FedEx Kinco, FedEx Freight, तो ये सब क्या हुआ है फेडेक्स के। तो इन्होंने एक ही ब्रांड नेम से अपने सारे ही ब्रांड को या सारे ही प्रोडक्ट्स को लॉन्च किया, तो ये एक ब्रांड फैमिली को बताते हैं। नेक्स्ट आप एग्जांपल देखते हैं एप्पल। एप्पल जो कि वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट देता है और इसका इजीली एक्सटेंशन ये एप्पल के नाम से ही करता है उसके लोगों के साथ, और ये अपने क्लियरली बेनिफिट को प्रेजेंट करता है जो कि इसकी मास्टर ब्रांड इक्विटी में ये बोलता है। मतलब इनके प्रोडक्ट में थिंक डिफरेंट और सिंपली एलिगेंट वो आपको मिलता है, और ये हर प्रोडक्ट में आपको एप्पल, जैसे कि एप्पल का आईफोन, एप्पल मैकबुक, एप्पल के ईयरपॉड्स, तो जो भी एप्पल के प्रोडक्ट्स आते हैं आपको उनके आगे एप्पल ही मिलेगा। नेक्स्ट आता है वर्जिन। वर्जिन जो कि प्रोडक्ट और सर्विसेज डिफरेंट कैटेगरीज में प्रोवाइड करता है, इनके मोबाइल, होटल्स, ऑर्बिट। तो ये अपनी ब्रांड को यूनिक नेम और यूनिक लोगों से जो इनका ब्रांड नेम है वो हमको हर जगह सेम मिलता है, तो ये हमको एक ब्रांड फैमिली को बताता है। तो नेक्स्ट आते हैं कि क्या एडवांटेज होते हैं इसके। तो फर्स्ट आता है जो मास्टर ब्रांड है उसमें आपको ज़्यादा टाइम मनी इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, डिफ्रेंशिएट करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपने सब ब्रांडिंग की स्ट्रेटजीज को अप्लाई नहीं किया।
और आप टारगेट मार्केट इजीली डिफर कर सकते हैं, आपकी ब्रांड आइडेंटिटी ओवरऑल पता चलती है और ये कंसिस्टेंट रहती है। नेक्स्ट आता है जो भी सब ब्रांड है वो आपकी मास्टर ब्रांड में जो भी बेनिफिट्स है उनको वो सब मिलते हैं, ब्रांड इक्विटी मिलती है। मतलब अगर एप्पल ने कुछ नया लॉन्च किया तो आपको पता है कि एप्पल कैसा ब्रांड है, आपके माइंड में आता है कि प्रीमियम क्वालिटी देगा, अच्छा होगा, तो वो क्या बताता है कि इसका जो मास्टर ब्रांड है वो इनके सब ब्रांड के अंदर भी इनकी सेम क्वालिटीज होती है। जो भी मास्टर ब्रांड है वो इजीली टारगेट कंज्यूमर्स को कम्युनिकेट कर देता है कि क्या स्पेसिफिक प्लान है। तो जब भी आप सब ब्रांड लॉन्च कर रहे हो तो आपको फिर से सारी चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं होगी। नेक्स्ट आता है house of brands. House of brands आपको प्रोटेक्ट करते हैं हम मास्टर ब्रांड को। जब भी हम ब्रांड एक्सटेंशन कर रहे हैं तो हम हर बार डिफरेंट ब्रांड दे रहे हैं हर डिफरेंट प्रोडक्ट के लिए, तो ये हाउस ऑफ ब्रांड बोला जाता है कि इसमें मास्टर ब्रांड के हम बहुत सारे सेगमेंट्स कर देते हैं और फिर उनके अकॉर्डिंग इनको डिफरेंट ब्रांड्स देते हैं। फॉर एग्जांपल पीएनजी, पीएनजी के बहुत सारे सब ब्रांड्स है, क्योंकि ब्रांड में क्राइसिस ना हो और जो आ, मास्टर ब्रांड है वो अफेक्ट ना हो, तो इसके लिए ये बहुत सारे सब ब्रांड्स बनाते हैं ताकि तो ये अपनी फेवरेबल पब्लिसिटी कर सकें डिफरेंट प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग। और जो दूसरे ब्रांड बेनिफिट नहीं दे रहे तो ये अपने नए ब्रांड का नाम रखते हैं और उसके बेनिफिट को ये कम्युनिकेट करते हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि पीएनजी में हमारा आता है like Oral B, Ariel, Tide, Gillette, Head and Shoulders. तो ये सब क्या हुआ, पीएनजी के ब्रांड्स हुए डिफरेंट, और उन्होंने क्या किया है कि डिफरेंट प्रोडक्ट्स को डिफरेंट नेम से निकाले ताकि एक दूसरे से वो अफेक्ट ना हो सके। अदर एग्जांपल है लाइक जनरल मोटर्स, तो पीएनजी ने अपना ब्रांड एक्सटेंशन किया डिफरेंट इंडस्ट्रीज में, तो वो जनरल मोटर्स में गई। उन्होंने different car manufacturing related products को बनाए, जिसमें कि जनरल मोटर्स में उन्होंने सब ब्रांड की Chevrolet, GMC, Cadillac, Buick, OnStar. तो इन्होंने डिफरेंट जो भी जनरल मोटर्स को ब्रांड एक्सटेंशन में या उसके आइडेंटिटी को इन्फ्लुएंस नहीं करें, पर उन्होंने डिफरेंट ब्रांड्स को डिफरेंट नेम से निकाला। जैसा कि पीएनजी ने ब्रांड एक्सटेंशन किया था, वैसे ही जनरल मोटर्स ने भी डिफरेंट कार मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट और उससे रिलेटेड कार्स को निकाला, तो उन्होंने भी डिफरेंट सब ब्रांड रखे like Chevrolet, GMC, Cadillac, Buick, OnStar. तो ये प्रोडक्ट डिफरेंट क्लोजली रिलेटेड है, पर ये एक दूसरे को अफेक्ट नहीं करते या इनकी आइडेंटिटी को अफेक्ट नहीं करते। नेक्स्ट आता है एमजीएम रिजॉर्ट इंटरनेशनल। इसमें थर्टी प्लस ब्रांड का पोर्टफोलियो, ये रिजॉर्ट हाउस है जो कि ये रिजॉर्ट क्विजीन्स और रेस्टोरेंट है इनके पूरे वर्ल्ड में। तो इनके सब brands like Bellagio, Manila Bay Resort, Mandalay Bay Resort, और इन्होंने यूनिक ब्रांड आइडेंटिटी को बनाया है। ये इनका मास्टर ब्रांड है, उससे रिलेटेड है, पर इन्होंने भी डिफरेंट यूनिक ब्रांड को बनाया हर सब ब्रांड के लिए। नेक्स्ट आता है कि इसके क्या बेनिफिट्स होते हैं। तो इंडिविजुअल जो भी ब्रांड है वो कम्प्लीटली मास्टर ब्रांड के अंदर होता है। अगर किसी आपकी एक ब्रांड की नेगेटिव पब्लिसिटी हो जाती है तो वो मास्टर ब्रांड को अफेक्ट नहीं करता है। जो भी आपका मास्टर ब्रांड जो भी रिसोर्सेस है वो इजीली सब ब्रांड्स को प्रोवाइड कर सकते हैं। तो आप ये एमजीएम रिजॉर्ट के types देखते हैं, मैंडेलिया वे, एरिया, बैलीगो और लग्जीरो। तो ये डिफरेंट टाइप के इन्होंने डिफरेंट नेम से रिजॉर्ट्स को बनाया है। नेक्स्ट आता है एंडोर्स ब्रांड। एंडोर्स ब्रांड ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है, ये पैकेज होता है ब्रांड का मास्टर ब्रांड के अंदर। हर ब्रांड एक्सटेंशन सेपरेटली अपनी आइडेंटिटी को बनाता है और ये एसोसिएट होता है मास्टर ब्रांड के साथ में, पर ये उस पर पूरी तरीके से डिपेंडेंट नहीं होता है। मतलब इसमें आप जब भी ब्रांड एक्सटेंशन कर रहे हैं तो उनको फ्रीडम प्रोवाइड कर रहे हैं कि वो अपनी अलग स्ट्रेटजीज को बना सकते हैं, टारगेट मार्केट को देख सकते हैं और वो पेरेंट ब्रांड की इक्विटी को तो यूज़ कर सकते हैं इजीली। तो एंडोर्स ब्रांड जिसमें कि हम ब्रांडेड हाउस और हाउस ऑफ brand architecture के बीच में देखते हैं, ये एक तरीका है जिसमें कि जो भी सब ब्रांड है वो अपनी रेपुटेशन को बना के रखते हैं पेरेंट्स ब्रांड के लिए और एक दूसरे को अफेक्ट करते हैं ब्रांडेड हाउस में। वहीं इनकी नेगेटिव पब्लिसिटी होती है तो ये सराउंडिंग्स अफेक्ट करते हैं, इम्पैक्ट डालते हैं सिस्टर ब्रांड के ऊपर, पेरेंट ब्रांड के ऊपर भी। तो इंडिपेंडेंट मार्केट सेगमेंट को हम देखते हैं ब्रांडिंग में हाउस ऑफ ब्रांड के अंदर। तो अगर आपका ब्रांडेड हाउस है तो वो एक अगर नेगेटिव पब्लिसिटी होती है तो उसका भी इम्पैक्ट दिखेगा, पर आपका हाउस ऑफ ब्रांड है तो उसमें नहीं दिखेगा क्योंकि आपका एक ही ब्रांड अफेक्ट हो रहा है, बाकी सबके नेम डिफरेंट है। For example like Toyota, Toyota खुद अपनी ब्रांड बनाता है टोयोटा नेम के अंदर, साथ ही में उसके खुद के मास्टर ब्रांड भी है लेक्सस और स्कीनो ब्रांड्स। नेक्स्ट आता है किलॉक्स। किलॉक्स खुद का ब्रांड है, उसके बहुत सारे ब्रांड्स है, ब्रांड आइडेंटिटी है जो कि हम इजीली उनके लोगोस को देख सकते हैं, सब ब्रांड की पैकेजिंग को देख सकते हैं। तो Kellogg's like Kellogg's rice crisp, तो इस तरीके से इन्होंने अपने डिफरेंट ब्रांड्स को बनाया है। नेक्स्ट आप देखते हैं कि क्या बेनिफिट्स होते हैं एंडोर्स्ड brand architecture के। तो एक ऑप्शन है कि कैसे हम इंडिपेंडेंट और बेनिफिशियल रिलेशनशिप को बना सकते हैं मास्टर ब्रांड के साथ में। जब भी आप सब ब्रांड बना रहे हैं आप उसको ग्राउंड से ज़्यादा ऊपर नहीं बना सकते हैं। जो भी आप marketing कर रहे हैं एंडोर्स ब्रांड की वो इजीली होती है कि आप सिमिलर ब्रांड आइडेंटिटी के अंदर उसको कर सकते हैं। कैलॉग्स में आता है कैलॉग्स, फोस्टर फ्लैक्स, न्यूट्रीगैन क्लब और ईगोस। नेक्स्ट आता है hybrid brand. Hybrid brand structure combination होता है दो या दो से ज़्यादा brand architecture का, जिसमें कि हम देखते हैं जो भी मास्टर ब्रांड है वो क्रिएट करी कैसे नए ब्रांड एक्सटेंशन को देखती है और जो भी मास्टर ब्रांड है वो कैसे सब ब्रांड्स को देखती है, उनके प्रोडक्ट और सर्विसेज को जानती है, उनके हम नए ब्रांड आइडेंटिटी को कैसे अडॉप्ट कर सकते हैं। सिचुएशन है कि जो भी मास्टर ब्रांड है उनके रिलेशनशिप को हम सब ब्रांड के साथ में देखें या फिर उनके कोई रिलेशनशिप नहीं होते। तो इसमें कुछ ब्रांड्स का ओपिनियन है कि जो हाइब्रिड ब्रांड है वो आइडियल नहीं है कि कैसे आप डिफरेंट ब्रांड आइडेंटिटी को देखेंगे, उनके एक्सटेंशन को देखेंगे। ये डिफ़िकल्ट होता है कस्टमर के लिए, मार्केटर के लिए, इन्वेस्टर्स के लिए कि उनको वो ट्रैक कर सकें। For example like Coca Cola company, तो कोका कोला कंपनी ऑफर करती है डाइट कोक, कोक जीरो, साथ में ही इसकी पेरेंट कंपनी है स्प्राइट, फैंटा, मिंटोमेड और दसानी बॉटल। नेक्स्ट आता है मैरिटो। मैरिटो मास्टर ब्रांड है होटल लाइन में, पर इनकी खुद की आइडेंटिटी है और मैरिटो नेम से इन्होंने डिफरेंट ब्रांड आइडेंटिटी को बना रखा है। तो मैरिटो की अलग ब्रांड आइडेंटिटी है, बाकी सभी की अलग है। जैसे कि कोका कोला में आपको पता है कोका कोला की अलग है, स्प्राइट की अलग है, फैंटा की अलग है। तो ये डिफरेंट ब्रांड ने डिफरेंट अपनी आइडेंटिटी को बना रखा है। तो ये क्या हाइब्रिड ब्रांड, ये सब कोका कोला के ब्रांड है। नेक्स्ट आता है कि इसके क्या बेनिफिट्स होते हैं। मास्टर ब्रांड हम कंटिन्यूअसली उसको बढ़ा सकते हैं और उसके आइडेंटिटी को बना सकते हैं। जो भी सब ब्रांड है वो मास्टर ब्रांड के रिसोर्सेज को ले सकती है, उनकी आइडेंटिटी को यूज़ कर सकती है, ब्रांड इक्विटी को ले सकती है और जो भी आपकी मास्टर ब्रांड है उसके बेनिफिट्स को भी वो यूज़ कर सकती है। नेक्स्ट आता है जो भी मास्टर ब्रांड है वो सब ब्रांड को ऑप्शंस देते हैं कि क्या बेस्ट है, कैसे हम मर्जर और इक्विशन करेंगे। इसमें आप देखते हैं मैरिटो होटल, जिसमें कि फेयरफील्ड, करियार्ड, सैरोटॉन, गैलॉर्ड होटल और टाउन पैलेस सूट्स। तो ये सब क्या है, मैरिटोस होटल रिजॉर्ट के एग्जाम्पल्स हैं। तो ये क्या हुआ, हाइब्रिड ब्रांड। तो brand architecture के इस वीडियो में आपने पढ़ा कि ये क्या होता है, इसकी क्या नीड होती है, इंपॉर्टेंस, बेनिफिट, कैसे हम इसको ऑप्टिमाइज कर सकते हो, क्या डिफरेंट types होते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.